माफिया सरगना dawood ibrahim मुल्क के ख़िलाफ़ न सिर्फ साजिश रच रहा था, बल्कि उसने हिंदुस्तान में तबाही मचाने के लिए करोड़ों रुपए की फंडिंग की थी। गुज़श्ता चार बरसों में dawood ibrahim ने मुल्क में तबाही मचाने, बदउनवानी फैलाने, फसाद बर्पा करने के लिए 25 से 20 करोड़ रुपए भेजे थे और ये 20 से 25 करोड़ रुपया मुल्क के ख़िलाफ़ सरगर्मियों में इस्तेमाल होते थे। बताया यह जाता है कि NIA ने जो चार्जशीट दाखिल की है उसमें कई ऐसे सुराग NIA को मिले हैं जिसमें डी कंपनी के गुंडे मुल्क में दहशत फैलाने की कोशिश कर रहे थे और फसाद बर्पा करने के लिए इन्होंने साजिश भी तैयार कर रखी थी। terror funding के केस में NIA ने ये चार्जशीट दाखिल की है। इस मामले में NIA ने माफिया सरगना और छोटा राजन के साड़ू हमजुल्फ सलीम फ्रूट को भी गिरफ्तार किया है। इसके साथ आरिफ भाईजान जो छोटा शकील का बहनोई है उसे भी गिरफ्तार किया है और शब्बीर नामी एक शख्स को गिरफ्तार किया गया है। जबकि बताया यह जाता है कि इस मामले में डी कंपनी का सरबरा dawood ibrahim छोटा शकील वांटेड है। NIA की चार्जशीट में कई अहम खुलासे हुए हैं। इसमें यह भी बताया गया है कि एस बी यू टी से को डरा धमका कर जो है सलीम फ्रूट आला कीमतों में बिल्डिंग तोड़ने का कॉन्ट्रैक्ट भी लिया करता था। इसी के साथ ये भी कहा गया है कि जिस तरह से ये चीज़ें पूरे मुल्क में जारी थी और बम्बई शहर में जो है अंडरवर्ल्ड जो है प्रॉपर्टीज़, गैर कानूनी प्रॉपर्टीज़ पर कब्ज़ा करना और डरा धमका कर लोगों से पैसा वसूल करना और उसके बाद जो है ये फंडिंग जो है बाज़ाब्ता तौर पर टेरर ऑर्गेनाइजेशन तक भी पहुंचाई जाती थी। बताया ये जाता है कि डी कंपनी जो है पैरेलल जो है वसूली का एक दस्ता था और उसने ए, मुल्क में फसाद बर्पा करने के लिए एक फसाद सेल भी कायम किया था और इसकी ज़िम्मेदारी ये थी कि मुल्क में जो है बड़े पैमाने पर फसाद बर्पा करना, बदअमनी पैदा करना, गुमराही की तरफ लोगों को ले जाना, नौजवानों को जो है गुमराह करना, ये तमाम काम जो है डी कंपनी किया करती थी। ये बात NIA की चार्जशीट में अब वाज़ेह हो चुकी है। NIA की चार्जशीट में ये भी बताया गया है कि सलीम फ्रूट किस तरह से डी कंपनी के लिए वसूली किया करता था। तमाम इनके जो सुराग है वो NIA को मिले हैं। NIA ने अपनी तफ्तीश में ये भी बताया है कि डी कंपनी जो है मुल्क में तबाही मचाने के लिए करोड़ों रुपया खर्च कर चुकी थी और इस साल जो है डी कंपनी ने 25 लाख रुपए भेजे थे। ये काम जो है मुल्क के ख़िलाफ़ साजिश में इस्तेमाल करने के लिए डी कंपनी ने यह फंडिंग की थी। और terror funding को देखा जाए तो डी कंपनी की terror funding हमेशा से यही रही है और मुल्क के ख़िलाफ़ वो काम करती रही है। डी कंपनी के जो हाथ है सा, साजिश के, वो आईएसआई के साथ भी मिले हुए हैं और दूसरी टेरर ऑर्गेनाइजेशन भी अब जो है डी कंपनी के साथ मिल गई है। इसलिए हिंदुस्तान के लिए अब ख़तरा बढ़ गया है। Jahan ka Insaaf की।